तो आज की सेशन में हम बात करेंगे Extraction techniques. Extraction किसे कहते हैं बेसिकली, यहाँ स्टार्ट हम करते हैं। सबसे पहले extraction का क्या है कि phytochemical investigation include following steps. Extraction हम क्यों करते हैं? बेसिकली हम Phytochemical Investigation के लिए हम करते हैं, क्योंकि phytochemical, phyto mean plants, chemical means chemical compounds present in plants. जो केमिकल कंपाउंड्स, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स या एक्टिव फार्मास्यूटिकल जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं केमिकल्स प्लांट्स के अंदर, उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए हम जो है ये स्टेप्स करते हैं, जिसमें कि पहला स्टेप है extraction. Extraction होता क्या है कि extraction में हम जो है जो, अ, किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में से हम ड्रग को ट्रीट करते हैं। पहले ड्रग को, कोई भी हर्बल ड्रग है, कोई भी, अ, प्लांट मेडिसिन है, उसको पहले पाउडर करते हैं। पाउडर करने के बाद में हम उसको जो है उसका, अ, कोर्स पाउडर करके उसको किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट के कांटेक्ट में उसको रखते हैं, या उसको मैसरेट करते हैं, या उसको हम हीट करते हैं, जैसा भी हम बेसिकली हमें क्या उसका extraction करना है। Extraction का मीनिंग ये हुआ कि उस ड्रग के जो भी केमिकल कंपाउंड्स किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में सॉल्युबल हैं वो डिज़ोल्व हो जाते हैं और वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाते हैं, बाहर निकल आते हैं। हम क्या करते हैं, उस, उस सॉल्वेंट में से हम उस जो सॉल्वेंट प्लस एक्सट्रैक्ट का मिक्सचर है उसमें से सॉल्वेंट को रिमूव करते हैं बाई इवापोरेशन या बाई जो है रिकवरी। हम उसको रिकवर कर लेते हैं सॉल्वेंट को, या इवापोरेट कर देते हैं, उसको उड़ा देते हैं और हमें जो है एक प्योर एक्सट्रैक्ट हमें प्लांट का मिल जाता है। तो ये extraction होता है बेसिकली। <clears throat> तो यहाँ हम देखेंगे Phytochemical Investigation. मैंने आपको बताया कि हम ये जो काम करते हैं फाइटोकेमिकल को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, new फाइटोकेमिकल को डिस्कवर करने के लिए, क्या आपका जो केमिकल्स को, आ, प्लांट में से, आ, आइसोलेट करने के लिए, निकालने के लिए हम ये प्रोसेस हम करते हैं, इसको हम extraction कहते हैं। तो Phytochemical Investigation में तीन स्टेप्स हम बेसिकली पढ़ते हैं। एक तो है हमारा सबसे पहले सेपरेशन, ये पहले extraction ऑफ प्लांट मटेरियल। सबसे पहले हम extraction ऑफ प्लांट मटेरियल करते हैं कि हम किसी, अ, ड्रग को उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट के कांटेक्ट में हम इसको, अ, यूज़ करते हैं, रखते हैं, उसको हम उसको ट्रीट करते हैं सॉल्वेंट से, जिससे कि उसमें जो केमिकल कंपाउंड्स हैं, जो एक्टिव केमिकल कंपाउंड्स हैं, जो मार्कर कंपाउंड्स हैं, जो बायोएक्टिव कंपाउंड्स हैं, वो बाहर निकल आएँ, वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाएँ। उसके बाद में हम क्या करते हैं, जब ये हमें एक्सट्रैक्ट में जो कंपाउंड्स आ जाते हैं, हम बाद में क्या करते हैं कि क्योंकि हमें आपको पता है कि जो एक्सट्रैक्ट है वो एक, एक कॉम्प्लेक्स नेचर का होता है, एक जो इसमें कॉम्प्लेक्स नेचर का होता है, एक ही एक्सट्रैक्ट के अंदर बहुत सारे कंपाउंड्स पाए जाते हैं और उन कंपाउंड्स को अलग-अलग सेपरेट करना होता है। तो दूसरे स्टेप में हम क्या, हम क्या करते हैं कि separation and purification of the phytoconstituents. दूसरे स्टेप में हम उन कंपाउंड्स को सेपरेट आउट करते हैं, अलग करते हैं और उनको प्योरीफाई करते हैं, उन प्लांट, उन, उन, अ, कंपाउंड्स को। ये हम काम करते हैं क्रोमेटोग्राफी से, हम उसको पढ़ेंगे। और तीसरी चीज़ होती है आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइटोकॉन्स्टिट्यूएंट्स। अब हमने extraction कर लिया, हमने, हमने प्लांट्स को सेपरेट आउट भी कर लिया उसमें कॉन्स्टिट्यूएंट्स को। अब हम उनको आइडेंटिफाई भी करते हैं, उनका स्ट्रक्चर एल्यूसिडेशन करते हैं, उसकी संरचना ज्ञात करते हैं हम।
जैसे कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट्स, ये हम करते हैं बाई स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी इसलिए इस चैप्टर में तीनों चीज़ दी गई हैं, Extraction techniques भी हैं इसमें, इसमें क्रोमेटोग्राफी भी है और इसमें स्पेक्ट्रोस्कोपी भी हम पढ़ेंगे। <clears throat> तो यहाँ आप देखें कि extraction ऑफ प्लांट मटेरियल, तो extraction ऑफ प्लांट मटेरियल में क्या है कि correctly identified plant material dried preferably below 60 degree centigrade. यहाँ पे क्या हम करते हैं कि जो अपना प्लांट मटेरियल है, सबसे पहला स्टेप होता है उसको आइडेंटिफाई करना, उसको पहले पता लगाना वो आखिर है क्या, <clears throat> क्योंकि अगर प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन नहीं होगा, हम सारा काम कर भी लें तो हमारा काम वो वेस्ट है, यूजलेस है, कोई फ़ायदा नहीं है उसका। हमें सबसे पहले इसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है, ऑथेंटिकेट करना पड़ता है। आइडेंटिफाई करने के बाद भी हमें किसी ऑथराइज्ड बोटनिस्ट से, किसी लैब से हम उसको ऑथेंटिफाई कराना पड़ता है। इससे हम ऑथेंटिफिकेट सर्टिफिकेट भी उसमें लेना होता है, जिससे हमें ये पता लगे कि हम जिस ड्रग पे काम कर रहे हैं वो ड्रग ये है, जिससे कि लोग उसको, लोग उसको यूज़ कर पाएँ। उसको बाद में उसको पब्लिकेशन वगैरह करते हैं, जिससे कि उसको बेसिकली जो है ये नॉलेज, नॉलेज शेयर करना है हमें लोगों में, जिससे कि लोग को उसका यूज़ कर पाएँ। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि extraction ऑफ प्लांट मटेरियल में जो पहला स्टेप है वो correctly identify the plant material dried preferably below 60 degree centigrade. अब जो प्लांट मटेरियल को आइडेंटिफाई करने के बा-, के बाद में उसको हम ड्राई करते हैं। ड्राई करते हैं उसको 60 डिग्री सेंटीग्रेड से कम पे उसको हम करते हैं, जिससे कि वो उसके जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो डिग्रेड ना हो। अगर 60 डिग्री सेंटीग्रेड से हम ज़्यादा हम करते हैं, 60 डिग्री सेंटीग्रेड से हम ज़्यादा हम करते हैं, जो थर्मोलेबाइल इंग्रेडिएंट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, वो उनके चांसेस होते हैं वो ख़राब हो सकते हैं, वो डिग्रेड हो सकते हैं, वो डिस्ट्रॉय हो सकते हैं। और इसलिए हम क्या करते हैं कि हम उसको कम टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे उसको ड्राई करते हैं, जिससे कि वो ख़राब ना हो। दूसरी चीज़ ये है कि photo sensitive material, photo sensitive material required to dried in shade. जो फोटो सेंसिटिव मटेरियल हैं जो, आ, जो धूप से ख़राब हो सकते हैं, उन जो सन रेज से ख़राब हो सकते हैं, उन, आ, उन मटेरियल को शेड में, एक छाँव में उनको सुखाना होता है, उनको स-, छाँव में, आ, सुखाते हैं, शेड में सुखाते हैं, ड्राई करते हैं, जिससे कि वो फोटो सेंसिटिव मटेरियल जो है, फोटो सेंसिटिव कंपाउंड से ख़राब ना हो। तीसरी चीज़ इसमें है कि dried plant material is coarsely powdered and extracted by means of suitable organic solvent like alcohol, petroleum ether, chloroform and hexane etcetera. अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, ड्राई करने के बाद में, पाउडर करने के बाद में, अब इस पाउडर को हमें एक्सट्रैक्ट करना होता है। और एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, उस ड्रग को जो है हम पाउडर बनाते हैं, कोर्स पाउडर बनाते हैं, फाइन पाउडर नहीं, कोर्स पाउडर। कोर्स पाउडर इसलिए बनाते हैं क्योंकि उसमें कोर्स पाउडर जब होता है तो उसमें सॉल्वेंट ईजिली पेनेट्रेट करता है। अगर जो है, अ, बहुत फाइन हम पाउडर को कम कर देंगे तो सॉक्सलेट असेंबली में वो बिल्कुल चौक हो जाएगा, उसमें सॉल्वेंट उसमें नि-, निक-, उसमें एंटर कर ही नहीं पाएगा, सॉल्वेंट उसमें घुस ही नहीं पाएगा। तो इस वजह से हम क्या करते हैं कि कोर्स पाउडर बनाते हैं। कोर्स पाउडर में एक पेनेट्रेशन अच्छे तरीके से होता है और extraction भी एफिशिएंटली होता है। तो यहाँ पे dried plant material coarsely powdered and extracted by means of suitable organic solvent like alcohol, petroleum ether, chloroform, hexane etcetera. और हम डिफरेंट, अ, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट से हम उसमें से, अ, जो है, अ, कंपाउंड्स को एक्सट्रैक्ट आउट करते हैं। तो ये हुआ इसमें। नेक्स्ट हम देखें कुछ और कंडीशंस हैं कि effective extraction, effective extraction depends upon the size of particles of powdered drug. जो पाउडर्ड ड्रग है उसके पार्टिकल के साइज के ऊपर भी डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि स्मॉल पार्टिकल्स में फ़ायदा क्या है कि the small particles have large surface area, so they can be extracted more efficiently. जो है जो स्मॉल पार्टिकल साइज होगा तो सरफेस एरिया लार्ज होगा, और सरफेस एरिया जब लार्ज होगा तो सॉल्वेंट पेनिट्रेशन उतना ही अच्छा होगा, तो इसलिए जो है extraction भी अच्छा होगा, एफिशिएंटली एक एफिशिएंट extraction होगा। तो नेक्स्ट हम देखें कि important aspect of extraction of plant material is selection of suitable solvent. अब यहाँ पे एक चीज़ ये भी है, हमने देखा कि, आ, जो सबसे पहले ड्रग को पाउडर करना है, फिर हमें क्या करना है कि उसमें पार्टिकल साइज भी उसका इस तरीके से होना चाहिए कि, आ, अच्छे extraction हो। और तीसरी चीज़ ये है कि हमें सूटेबल सॉल्वेंट यूज़ करना है, इसमें हमें जो है सूटेबल सॉल्वेंट यूज़ करना है, क्योंकि अब ये डिपेंड करता है कि कौन किस, कौन सा सॉल्वेंट जो है किस ड्रग के लिए सूटेबल है, हमें ये भी देखना होता है। कोई एक्सट्रैक्ट वाटर सॉल्युबल होते हैं कि वाटर एक्सट्रैक्ट होते हैं, कुछ अल्कोहल सॉल्युबल होते हैं, कुछ हाइड्रो अल्कोहलिक होते हैं, कुछ पेट्रोलियम ईथर से कम करते हैं। अब जैसे हम बात करें पेट्रोलियम ईथर है, पेट्रोलियम ईथर जो है नॉन पोलर सॉल्वेंट है और ये बेसिकली हम यूज़ करते हैं प्लांट को डी फैट करने के लिए, प्लांट में से फैट को, ऑयली मटेरियल को रिमूव करने के लिए हम पेट्रोलियम ईथर को यूज़ करते हैं। और बेसिकली हम जो है पहले प्लांट मटेरियल को पेट्रोलियम ईथर से ही डी फैट करते हैं। कुछ कंपाउंड्स पेट्रोलियम ईथर में भी आ जाते हैं तो उसका भी एक्सट्रैक्ट हम यूज़ करते हैं। Then हम देखते हैं कि जो अल्कोहल है, अल्कोहल क्या है, अल्कोहल को हम कहते हैं ऑल पर्पज सॉल्वेंट। अल्कोहल जो है ऑल पर्पज सॉल्वेंट हम उसको कहते हैं, क्योंकि most of the compounds are soluble in alcohol. इससे अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट को निकालना बड़ा आसान होता है। हम एक्सट्रैक्ट जो है अल्कोहल को बहुत most of the time alcohol को ही हम एज एक्सट्रैक्टेंट और एज सॉल्वेंट यूज़ करते हैं। तो ये जो है, अ, अ, इफेक्टिव extraction के लिए सॉल्वेंट का, सूटेबल सॉल्वेंट का होना भी ज़रूरी है। नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट हम देखें कि if proper solvent is not used for extraction of plant material, it may result to loss of excess of active compounds. अगर जो है प्रॉपर सॉल्वेंट हम यूज़ नहीं करते हैं, यहाँ हम देखें कि if proper solvent is not use for extraction of plant material तो it may result to loss of excess of active compounds. अगर प्रॉपर सॉल्वेंट हम यूज़ नहीं करें ये extraction में, तो इस extraction के में क्या होगा कि जो एक्टिव कंपाउंड्स है वो लॉस हो सकते हैं, वो निकल सकते हैं। तो इसलिए हमें एक प्रॉपर सॉल्वेंट का यूज़ करना इसमें की नेसेसरी है। नेक्स्ट हम देखें कि use of inappropriate extraction method such as, अब यहाँ पे क्या है, सॉल्वेंट भी हमने देख लिया, अब एक अप्रोप्रिएट मेथड ऑफ extraction भी यूज़ करना ज़रूरी है। कौन सा मेथड किस ड्रग के लिए सही रहेगा, ठीक रहेगा, उसका भी हमें सिलेक्शन ज़रूरी है। यहाँ हम देखें कि जैसे strong heating of plant material with a solvent may result in degradation of active compounds and loss of pharmacological activity. अगर हम कोई प्लांट मटेरियल है जो कि हीट लेबाइल है, <clears throat> जो कि थर्मोलेबाइल है, जो हीट से ख़राब हो सकता है, तो अगर हम उसको हीटिंग कर देंगे, स्ट्रॉन्ग हीट कर देंगे, तो उससे क्या होगा, उसमें जो डिग्रेडेशन ऑफ एक्टिव कंपाउंड, जो एक्टिव कंपाउंड है उसका डिग्रेडेशन हो जाएगा और उसकी वजह से क्या होगा, जो लॉस ऑफ फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी, उसके अंदर जो फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी है, जो थेरेपेटिक एक्टिविटी है, वो उसमें से लॉस हो सकता है, वो उसमें से उसकी एक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं रहेगी। हम जस्ट फॉर एग्जांपल हम देखेंगे डिजिटैलिस लेनाटा जो लीफ होती है उसमें डिगॉक्सिन कंटेंट होता है। अगर डिजिटैलिस लेनाटा की लीफ को हम more than sixty degree centigrade temperature पर हीट करते हैं तो उसमें से डिगॉक्सिन कंटेंट है वो डिग्रेड हो जाता है, तो उसके बाद हमारा वो काम कंपाउंड कोई किसी वर्क का नहीं रहेगा। इसलिए ये extraction के लिए प्रॉपर मेथडोलॉजी ज़रूरी है। नेक्स्ट हम देखें now extraction method. तो extraction मेथड में सबसे पहले है कन्वेंशनल extraction मेथड, जो ऐसी ये वो methods हैं जो हम बेसिकली यूज़ करते हैं, जैसे कि maceration, digestion, hot percolation, infusion, decoction, extraction by agitation under और अंडर प्रेशर एंड कंटिन्यूस extraction और सॉक्सलेट extraction. तो ये कुछ जो है कन्वेंशनल extraction मेथड है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम देखें कुछ हैं extraction methods for essential oils. जो इसेंशियल ऑयल्स होते हैं, जो वोलेटाइल ऑयल्स होते हैं, उनको एक्सट्रैक्ट आउट करने के लिए कुछ अलग methods होते हैं। इसमें स्टीम डिस्टिलेशन, एक्सप्रेशन और कोल्ड प्रेसिंग। नेक्स्ट इसमें एनफ्लरेज मेथड। नेक्स्ट इसमें extraction by means of organic solvents. तो इस मेथड से हम जो है वोलेटाइल ऑयल्स को या इसेंशियल ऑयल को सेपरेट आउट करते हैं, एक्सट्रैक्ट आउट करते हैं। नेक्स्ट हम देखें novel extraction method. Novel extraction method में तो क्या है, extraction under vacuum, extraction under vacuum, supercritical fluid extraction, flash chromatography, microwave assisted extraction, ultrasound extraction, centrifugal counter current chromatography. ये कुछ novel methods हैं, और भी methods हैं कुछ new आज लेटेस्ट जो है यूज़ किया जाते करंटली। तो ये कुछ methods हैं। तो तीन टाइप के methods हम पढ़ते हैं बेसिकली। तो यहाँ हम वन बाई वन देखें कि सबसे पहले numerous extraction methods are available nowadays, बहुत सारे extraction methods अवेलेबल हैं आज जो है। तो the simple method is cold extraction. Simple method जो है ये क्या है, कोल्ड extraction है। यहाँ हम देखें कि in this method ground and dried plant material is extracted at room temperature subsequently with solvent of increasing polarity. यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो ग्राउंड प्लांट मटेरियल है, जो पाउडर्ड प्लांट मटेरियल है, उसको हम रूम टेम्परेचर पर ही एक्सट्रैक्ट करते हैं किसी को सॉल्वेंट में। और उसमें क्या है कि सॉल्वेंट हम यूज़ करते हैं ऑफ इंक्रीजिंग पोलैरिटी। पोलैरिटी हम इनको एज पर इंक्रीजिंग पोलैरिटी हम यूज़ करते हैं। जैसे पहले हम पेट्रोलियम ईथर यूज़ किया, उसके बाद मैंने हमने then more polar chloroform, then methanol, then water, इस तरह के हम जो है सॉल्वेंट यूज़ करते हैं। तो यहाँ हम देखें कि एट फर्स्ट सबसे पहले पेट्रोलियम ईथर और hexane, then chloroform, then ethyl ethyl acetate, then methanol and finally water may be used. सबसे पहले हम क्या करते हैं कि पेट्रोलियम ईथर को यूज़ करते हैं। जैसे मैंने बताया कि जो पेट्रोलियम ईथर होता है, पेट्रोलियम ईथर एक डीफैटिंग एजेंट है। ये प्लांट में से फैट को रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं। ये प्लांट में से ऑयली मटेरियल है उसको रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये जो है डीफैटिंग एजेंट है, इसलिए पेट्रोलियम ईथर को सबसे पहले हम यूज़ करते हैं। और उसमें से ड्रग को ट्रीट करने के बाद में जो मार्क मिलते हैं, बचता है हमारा, जो ड्रग बचती है उसको हम फिल्टर करके ड्रग को फिर से हम अगेन हम दूसरे सॉल्वेंट से उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि hexane, chloroform, then ethyl acetate, then methanol, then water. Finally पानी से या वाटर से हम उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। नेक्स्ट हम देखें कि ये क्या है बेसिकली, जो जो कोल्ड extraction है, जो कोल्ड extraction है ये एक सॉफ्ट extraction मेथड है। क्या है ये? Soft extraction method. क्यों है सॉफ्ट? क्योंकि इसमें हीटिंग यूज़ नहीं करते। यहाँ पे क्या है, हीट नहीं करते एक्सट्रैक्ट को, because extract is not heated and there are minimum chances of degradation of, यहाँ पे क्या है कि minimum chances of degradation of active constituents, active compounds, क्योंकि जब हीटिंग नहीं होती तो इसलिए जो है एक्टिव कंपोनेंट्स का डिग्रेडेशन के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो यहाँ हम देखें कि नेक्स्ट हम देखें कि the use of solvent of increasing polarity enables division of natural products और active components according to their polarity and solubility and so simplify the isolation process. अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि हम जो इंक्रीजिंग पोलैरिटी के सॉल्वेंट यूज़ करते हैं, तो इंक्रीजिंग पोलैरिटी के सॉल्वेंट यूज़ करने की वजह से क्या होता है कि जो कंपाउंड का सेपरेशन वो ईजी हो जाता है, कि जो किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में, किसी पोलर में, देन मोर पोलर में, देन नॉन पोलर में, अलग अलग सॉल्वेंट्स में जो कंपाउंड जो आ, उनके सॉल्युबिलिटी के अकॉर्डिंग वो उसमें डिजॉल्व हो जाते हैं, तो उस उन कंपाउंड का सेपरेशन हो जाता है। और सेपरेशन जब होने का हो जाता है उनका, तो उनको हमें आइसोलेट करना बहुत ईजी होता है। इसमें हम क्या करते हैं कि उससे वो ये प्रोसेस क्या होता है, simplify the isolation process. Next हम देखें इन हॉट परकोलेशन। ये तो हमारी बात हुई कोल्ड पर कोल्ड extraction की, सॉफ्ट मेथड हुआ, लेकिन दूसरा है हॉट परकोलेशन। <clears throat> अब कुछ कंपाउंड्स कुछ ऐसे होते हैं जो जिनको हीटिंग से ही हम निकाल पाते हैं, आपने देखा भी है, जैसे हम घर में ही चाय बनाते हैं, जो टी मेकिंग का जो प्रोसेस ऑफ डिकॉक्शन है उसमें क्या करते हैं कि हम जो टी लीव्स हैं, चाय की पत्ती को पानी के साथ उसको बॉईल करते हैं, तब टी चाय बनती है। ये भी एक extraction प्रोसीजर है, इसको हम डिकॉक्शन मेथड हम कहते हैं। तो ये ऐसी हॉट परकोलेशन में क्या है कि method, the plant material is taken in a round bottom flask containing solvent and mixture is heated under reflux. अब यहाँ पे क्या कहते हैं, प्लांट मटेरियल को राउंड बॉटम फ्लास्क में लेने के बाद में उसको रिफ्लक्स में उसको हीट करते हैं, इसको जो है हॉट परकोलेशन में। Then in this method the plant material is stewed using solvent such as ethanol. अब यहाँ पे जो है इसको बॉयल करते हैं, इसको स्ट्यू करते हैं, गर्म करते हैं इसको इथेनॉल के साथ में। तो यहाँ क्या ड्रॉबैक क्या है इसका, इस मेथड का? इसका ड्रॉबैक ये है और the drawback of this method is that on long term heating active components may be degraded. अगर बहुत लंबे टाइम तक हम, हम उसको हीट करते हैं तो जो एक्टिव कंपोनेंट्स हैं वो डिग्रेड हो सकते हैं, वो ख़राब हो सकते हैं, डिस्ट्रॉय हो सकते हैं और वो एक्सट्रैक्ट हमारा फिर किसी काम का नहीं रहेगा। तो इसलिए जो है इसका ये ड्रॉबैक भी है। इसलिए हम जो थर्मोस्टेबल कंपाउंड्स हैं, जो हीट स्टेबल कंपाउंड्स हैं, जो हीट से या टेम्परेचर से ख़राब नहीं होते हैं, उन्हीं कंपाउंड्स के लिए हम इसमें जो हीटिंग का प्रोसेस हम यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ हम दूसरे methods को यूज़ करना होता है। नेक्स्ट हम देखें इसमें वन बाय वन देखें हम मैसेरेशन। जो मैसेरेशन है, मैसेरेशन में क्या है, this process the whole और coarsely powdered crude drug is placed in a stoppered container with the solvent and allowed to stand at room temperature for a period of at least 3 days with frequent agitation until the soluble matter has dissolved. The mixture then is strained and the mark of the damp solid material is pressed and the combined liquids are clarified by filtration or decantation after standing. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं मैसेरेशन में सिंपल ही क्या करते हैं कि जो कोर्स पाउडर होता है ड्रग का उसको किसी सॉल्वेंट के साथ हम रखते हैं। जैसे हम बीकर में सॉल्वेंट लिया, कोर्स पाउडर लिया हमने ड्रग का, उसको हमने बीकर में सॉल्वेंट में डाल दिया। डालने के बाद हम उसको ढक देते हैं और फिर उसमें फ्रीक्वेंटली उसको एजिटेट करते हैं, उसको हिलाते रहते हैं, शेक करते रहते हैं। शेक करने के बाद तो इसको ऐसी ये प्रोसेस हम तीन दिन तक करते हैं, तीन दिन तक। हालांकि कहीं किसी लिटरेचर में ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए भी होता है ये, उसमें एक्सट्रैक्टिव वैल्यू निकालते हैं, लेकिन यहाँ तीन दिन तक हम करते हैं। और उसके बाद में जब तीन दिन के बाद में या ट्वेंटी फोर आवर्स जो भी आपने टाइम स्पेसिफाइड है उसके बाद में उसको हम फ़िल्टर कर लेंगे। फिर फिल्टर इसमें क्या होगा, जो भी एक्सट्रैक्ट ऑफ सॉल्युबल मटेरियल, जो भी सॉल्युबल पार्ट होगा उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट में कोल्ड में ही वो क्या डिजॉल्व हो जाता है, डिजॉल्व हो जाता है, ये एक्सट्रैक्ट आउट हो जाता है। और उसको हम जब फिल्टर कर लेंगे, फिल्टर करने के बाद में जो फिल्ट्रेट होगा, फिल्ट्रेट में से हम सॉल्वेंट को रिमूव करते हैं और उसके बाद हमें जो है एक एक्सट्रैक्ट मिल जाता है। यहाँ इसका फ़ायदा ये है कि इसमें जो है एक्टिव कंपाउंड्स का डिग्रेडेशन नहीं होता, क्योंकि ये कोल्ड extraction मेथड है और इसमें हीटिंग की नीड नहीं होती। तो यहाँ आगे हम देखें, नेक्स्ट है डाइजेशन। डाइजेशन क्या है, this is a form of maceration. ये भी एक मैसेरेशन की फॉर्म है, लेकिन इसमें क्या होता है, एक जेंटल हीट हम करते हैं, इसमें बहुत थोड़ा सा उसको हीट करते हैं, in which a gentle heat is used during the process of extraction. क्योंकि आपको पता ही है कि जो solubility is directly proportional to temperature. Temperature हम बढ़ाएंगे तो सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी। आपने देखा भी होगा सिंपली, आप जब किसी सॉल्वेंट में या वाटर में आपको अगर शुगर डिज़ोल्व करनी हो, चीनी अगर घोलनी हो, तो आप उसको अगर ठंडे में घोलेंगे तो इतना ईजी नहीं घुलती। अगर वहीं आप थोड़ा सा उसको गर्म करते हैं तो चीनी उसमें आराम से घुल जाती है, क्योंकि सॉल्युबिलिटी उसकी इंक्रीज़ हो जाती है। तो यहाँ हम देखें कि this is a form of maceration in, यहाँ पे जेंटल हीट यूज़ करते हैं during the process of extraction. तो यहाँ क्या है कि it is used when moderately elevated temperature is not objectionable. यहाँ कहाँ यूज़ करते हैं इसको, हम वहाँ इसको यूज़ करते हैं जहाँ पर जो मॉडरेटली, जो हल्का टेम्परेचर जो है अगर किसी ड्रग के extraction के लिए ऑब्जेक्शनेबल नहीं है, अगर कोई, कोई इसमें ऐसे कंपाउंड्स हैं कि अगर थोड़ा सा गर्म कर दें वो ख़राब नहीं होगा, तो हम वहाँ पे इसको डाइजेशन को हम यूज़ कर सकते हैं। तो it is used when moderately elevated temperature is not objectionable. Third इसमें है the solvent efficiently, the solvent efficiency of the menstruum is hereby increased. मैंने आपको बताया क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा तो सॉल्वेंट की एफिशिएंसी भी बढ़ेगी, इंक्रीज होगी, और जब सॉल्वेंट की इफिशिएंसी बढ़ेगी तो क्योंकि उसमें जो है सॉल्युबिलिटी भी इंक्रीज होगी और extraction भी थोड़ा इसमें अच्छा होगा। तो ये हुआ डाइजेशन के बारे में। आगे हम देखें डिकॉक्शन। इसमें क्या करते हैं, in this process the crude drug is boiled in specified volume of water for a defined time. It is then cooled and strained or filtered. This procedure is suitable for extracting water soluble or heat stable compounds, and this process is typically used in preparation of Ayurvedic extracts called kwath और कवथ। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसमें हम सिंपली क्या करते हैं कि जो ड्रग होती है उसको किसी स्पेसिफाइड, अ, वॉल्यूम ऑफ वाटर के साथ में एक स्पेसिफाइड टाइम तक के लिए उसको बॉईल करते हैं, उसको उबालते हैं और उसके बाद उसको हम स्ट्रेन कर लेते हैं, छान लेते हैं, उसको फिल्टर कर लेते हैं उसको। जैसे आपने देखा ये चाय का प्रोसेस जो है वो पूरा डिकॉक्शन मेथड ही है। तो ये इसमें क्या होता है इस प्रोसेस में कि जो कंपाउंड जो है वाटर सॉल्युबल हैं और हीट स्टेबल हैं, जो टेम्परेचर से ख़राब नहीं होते, उनके लिए हम इस प्रोसेस को, डिकॉक्शन को हम यूज़ कर सकते हैं। और इस को प्रोसेस है इसको हम कुछ आयुर्वेदिक एक्सट्रैक्ट्स ये जो ऐसे क्वाथ वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं। ये है डिकॉक्शन। Then percolation. Percolation में क्या है कि this procedure is used mostly most frequently to extract active ingredients in the preparation of tinctures and fluid extract. जो टिंचर्स और फ्लूइड एक्सट्रैक्ट बनाने के लिए इसको यूज़ करते हैं इस, इस प्रोसेस को। ये क्या है, परकोलेशन, बड़ा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी, अ, ओल्ड मेथड है ये। तो एक परकोलेटर, एक क्या है, एक परकोलेटर एक narrow cone, cone shaped vessel होती है और at the both ends, basically ये जन एस एस की बनी होती है, स्टेनलेस स्टील की बनी होती है और आमतौर से किसी भी कॉलेज में ये, अ, किसी लैब में आराम से मिल जाती है। तो ये परकोलेटर ए नैरो और cone shaped vessel, cone shaped vessel, uh, open at both ends and is generally used. यहाँ पे क्या है कि the solid ingredients, the solid ingredients are moistened with an appropriate amount of specified menstruum and allowed to stand for approximately 4 hours in a well closed container.
After which the mass is packed and the top of the percolator is closed. यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो सॉलिड इंग्रेडिएंट्स हैं उनको किसी जो मेंस्ट्रम है, जो सॉल्वेंट है, उस सॉल्वेंट के साथ में मिक्स करते हैं, मॉइस्चन करते हैं और उसके मॉइस्चन करने के बाद में हम उसको जो है चार घंटे तक उसको हम रखते हैं। रखने के बाद हम उसको जो हमारा परकुलेटर है हम उसको बिल्कुल प्रॉपरली पैक कर देते हैं उसके अंदर। इसमें जो चार घंटे तक उसको पैक करने के बाद में उसको बाद में हम उसका जो परकुलेटर का जो लिड है, जो ढक्कन है, उसको क्लोज़ कर देते हैं टॉप को और ये परकुलेशन है। यहाँ हम देखें कि the mark is, ये आप देखें इसका स्ट्रक्चर जो है परकुलेशन का जो है, ये परकुलेशन है, परकुलेटर है। तो इसमें the marc is then pressed and expressed liquid is added to percolate. Sufficient menstruum is added to produce the required volume and the mix mixed liquid is clarified by filtration और by standing followed by decanting. यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो है मार्क उसमें उसको हीट करने के बाद में मार्क को हम उसको प्रेस करते हैं और जिससे कि और जो है सॉल्वेंट इसमें से निकल जाए तो सफिशिएंट मेंस्ट्रम उसमें यूज़ ऐड करते हैं जिससे कि जो है और बाद में उसको फ़िल्टर वगैरह कर लेते हैं और सेम प्रोसीजर वही होगा, उसको हम फिल्ट्रेशन फिल्ट्रेट में से हम सॉल्वेंट को रिमूव करके एक्सट्रैक्ट में मिल जाता है। <clears throat> Then कुछ counter current extraction, counter current extraction एक novel technique है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इन काउंटर करंट extraction और सी सी ई, यहाँ पे the wet raw material is pulverized using toothed disc disintegrators to produce the fine fine slurry. इसमें हम जैसे काउंटर करंट extraction हम क्या करते हैं कि जो वेट मटेरियल होता है, रॉ मटेरियल है, उसको हम उसमें पल्वराइज करते हैं, उसको जो है स्मॉल पार्टिकल्स में इसमें उसमें ब्रेक करते हैं और उसमें क्या होता है कि इसमें डिसइंटीग्रेटर्स होते हैं और उसके बाद में एक से क्या होता है कि एक स्लरी बन जाती है, इसमें फाइन स्लरी बन जाती है। तो in this process the material to be extracted is moved in one direction, generally in the form of fine slurry within a cylinder extractor where it comes in contact with extraction or, or solvent, extracted solvent. यहाँ पे क्या करते हैं कि इस प्रोसेस में जो फाइन स्लरी बनती है, इस फाइन स्लरी को एक डायरेक्शन में मूव कराया जाता है। वो मूव कराते हैं जब उसको, वो मूव करते टाइम क्या होता है, इस ड्यूरिंग the movement ये स्लरी जो है सॉल्वेंट के कॉन्टैक्ट में आती है, सॉल्वेंट जो extraction सॉल्वेंट है, और उसमें कॉन्टैक्ट में आने के बाद में further the starting material moves the more concentrated the extract becomes. जैसे कि मटेरियल जो है मूव करता है तो वो एक्सट्रैक्ट का जो कंसनट्रेशन बढ़ता रहता है इसमें। तो complete extraction is thus possible when the quantize quantities of solvent and material and their flow rates are opt- optimized. The process is highly efficient, requiring little time and posing no risk from high temperature. And finally, sufficiently concentrated extract come out and at the end and uh, the extractor, uh, while the mark uh, particularly free of visible solvent falls from the other end. यहाँ पे क्या हम क्या करते हैं, जैसे बताया आपको मैंने कि एक एंड से हम ड्रग पाउडर को पल्वराइज करके डाल देते हैं, तो उसमें टूथ जो, जो डिस्क होती हैं वो उसको पाउडर करके उसको फाइन स्लरी बना देता है। जब वहाँ से मूव करता है दूसरे एंड से सॉल्वेंट आता है, तो दूसरे वो जब ये ड्रग सॉल्वेंट के कांटेक्ट में आती है तो यहाँ से extraction होता है। यहाँ सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि एक तो बहुत तेज़ी से extraction होता है और दूसरा इसमें जो हीट लेबाइल सब्सटेंसेस हैं उनका डिग्रेडेशन नहीं होता। तो ये एक अच्छी technique है, novel technique है counter current extraction. Then ultrasound extraction और सोनिकेशन। यहाँ पे क्या है कि the procedure involves the use of ultrasound with frequencies ranging from 20 kilohertz to 2000 kilohertz. This increases the permeability of cell wall and produce activation. यहाँ पे अल्ट्रासाउंड रेज, अल्ट्रासाउंड वेव्स इसमें यूज़ करते हैं, तो इससे क्या होता है कि जो सेल वॉल की परमिएबिलिटी बढ़ा देते हैं, कि जो वेव्स होती हैं इसमें यहाँ पे क्या है कि सेल वॉल की जो परमिएबिलिटी है वो इंक्रीज़ हो जाती है और इसमें कैविटेशन हो जाता है। तो इसमें क्या है कि although the process is useful in some cases, हालांकि ये जो प्रोसेस है बहुत कम केसेस में ही यूज़ होता है। Like extraction of Rauwolfia root, its large scale application is limited due to high cost. Cost इसकी बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए इसका जो है लार्ज स्केल एप्लीकेशन इसका लिमिटेड है। यहाँ पे क्या है कि वन डिसएडवांटेज भी है इसका। One disadvantage of the procedure is the occasional but known, uh, but known deleterious effect of the ultrasound energy more than 20 kilohertz on the active constituents of the medicinal plants through formation of the free radicals and consequently undesirable changes in the drug molecule. यहाँ पे क्या होता है कि क्योंकि एक हाई जो है, अ, फ्रीक्वेंसी की वेव्स यूज़ करते हैं, जो 20 किलो हर्ट्ज़ की वेव्स से ज़्यादा हम यूज़ करते हैं अगर, तो उसमें क्या होता है कि जो कंपाउंड, जो प्लांट के अंदर केमिकल कंपाउंड्स होते हैं उनका नेचर ही चेंज हो जाता है। जब उनका नेचर चेंज हो जाएगा तो उसमें कुछ फ्री, फ्री रेडिकल्स बन जाते हैं, तो वो हेल्थ के लिए हार्मफुल भी, हार्मफुल भी होंगे। तो इसलिए जो अल्ट्रासाउंड extraction technique का एक ये ड्रॉबैक भी है। Then next method है सुपर क्रिटिकल फ्लूइड extraction. यहाँ पे क्या है कि सुपर क्रिटिकल फ्लूइड किसे कहते हैं, यहाँ पे क्या है कि हम इसमें एक extraction के लिए सुपर क्रिटिकल फ्लूइड यूज़ करते हैं। सुपर क्रिटिकल फ्लूइड क्या किसे कहते हैं, कोई ऐसा कंपाउंड, कोई ऐसी गैस जो है जिसके अंदर फ्लूइड के लिए और एज वेल एज लिक्विड के कैरेक्टरिस्टिक, दोनों कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, इसमें हम सुपर क्रिटिकल फ्लूइड कहते हैं। जैसे कि super critical fluid extraction S F E is the process of separating one component the extractant.
from another the matrix using super critical fluid as the extracting solvent. यहाँ पे क्या हम करते हैं कि extraction के लिए सुपर क्रिटिकल फ्लूइड फ्लूइड को यूज़ करते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन है कि सुपर क्रिटिकल फ्लूइड है क्या। तो यहाँ पे देखें कि super critical fluid combine useful properties of the gas and liquid phases. यहाँ पे क्या है कि इसके अंदर जो है गैस और लिक्विड दोनों फेजेस का जो है प्रॉपर्टीज़ इसमें होती हैं, as it can behave like both a gas and a liquid in terms of different aspects. यहाँ पे क्या है, जो कोई भी जो सुपर क्रिटिकल फ्लूइड है ये गैस और लिक्विड दोनों की तरह काम करता है। माना कि किसी कंटेनर में इसको हम डालेंगे तो क्योंकि गैस प्रॉपर्टीज़ होती हैं तो ये क्या है, कंटेनर के शेप के अकॉर्डिंग पूरी तरह से बिल्कुल उसमें वो बिल्कुल फिट हो जाता है। फिर उसके बाद में जो है और इसमें फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ हैं तो इसमें extraction बहुत अच्छे इसमें होता है। तो यहाँ पे देखें कि the super critical fluid provides a gas-like characteristic when it fills a container and it takes the shape of the container. The motion of the molecule are quite similar to gas molecule. On the other hand, a supercritical fluid behaves like a liquid because its, its density property, uh, is near to liquid, and thus a supercritical fluid shows a similarity to dissolve, dissolving effect of a liquid. इसलिए जो है यहाँ हम देखें तो इसमें यूज़ क्या करते हैं, बेसिकली सुपर क्रिटिकल फ्लूइड को हम यूज़ करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड को हम जो है super critical fluid as a solvent हम यूज़ करते हैं। Carbon dioxide is the most widely use super critical fluid. क्यों? Because this is because carbon dioxide is cheap, commercially inert, chemically inert, cheap, chemically inert, non toxic, non inflammable and readily available at high purities and at low cost. इसे, इसे बहुत सारे कॉजेज़ हैं इसको यूज़ करते हैं। एक तो चीप है, केमिकली इनर्ट होती है, नॉन टॉक्सिक होती है, नॉन इन्फ्लामेबल है और जो है एक हाई प्योरिटीज़ और लो कॉस्ट पे ही अवेलेबल है, आराम से मिल जाती है। Then super critical carbon dioxide has the most accessible critical temperature at and pressure. इसका जो है critical temperature 31 degree centigrade and critical pressure इसका 74 बार होता है। और this coupled, this coupled with the following properties makes it one of the most widely green solvent available. इसको हम ग्रीन सॉल्वेंट भी कहते हैं। ये नॉन टॉक्सिक है और नॉन इन्फ्लामेबल है, तो इसलिए जो कार्बन डाइऑक्साइड को हम यूज़ करते हैं as a super critical fluid use करते हैं। Then super critical fluid extraction finds extensive application in the extraction of pesticides. यहाँ पे क्या है कि environment, environmental samples, foods, fragrance, essential oils and polymers and natural products, इन सब में सुपर क्रिटिकल फ्लूइड extraction का जो है एक यूज़ है। ये एक novel technique है जो कि इम्पोर्टेंट है।
देन है microwave assisted extraction. Microwave assisted extraction नाम से इंडिकेट होता है, इसमें हम माइक्रोवेव को यूज़ करते हैं, क्योंकि माइक्रोवेव में आपको पता है कि एक हाई टेम्परेचर रेडिएशन रिलीज़ होती हैं। तो यहाँ पे क्या है कि microwave assisted extraction is a process of using microwave energy and heat solvent in contact with the sample in order to partition analytes from the sample matrix into the solvent. The ability to rapidly heat the sample solvent mixture is the main advantage of this technique. यहाँ पे क्या होता है आपको कि जो इसमें रैपिड हीट होती है, इसमें जो है इसमें क्या करते हैं जो एक्सट्रैक्ट extraction मटेरियल है उसमें इसमें रखते हैं तो एक एक बहुत तेज़ी के साथ हीटिंग होती है, तो इस एक एक एडवांटेज है इसका, और इससे कि जो है सॉल्वेंट extraction जो है आसानी से एक्सट्रैक्ट आउट होता है। यहाँ पे देखें इसमें कि it offers many advantages like faster heating. मैंने बताया कि सबसे बड़ा एडवांटेज इसका क्या है कि फास्ट हीटिंग इसमें होती है, तो faster heating to extract bioactive material from matrices, reduced equipment size, और इसमें जो साइज़ भी का जो इक्विपमेंट है वो भी छोटा कम होता है, तो reduced thermal gradients and increase the in extract yield, इसमें जो है एक्सट्रैक्ट का यील्ड भी ज़्यादा इसमें होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे time of extraction of bioactive compound in this method is less than conventional method of extraction. और जो इसमें टाइम होता है extraction का, जो कन्वेंशनल मेथड ऑफ extraction से भी कम, जो कम होता है, इसलिए ये एडवांटेजेस हैं। ये भी एक novel technique है आजकल extraction के लिए यूज़ होती है। ये Extraction techniques हुए कुछ, आप इनको देख लें। धन्यवाद।